मोना देव जिसे बुलाती है वो कोई साधारण बाबा नहीं थे। ये बाबा पहले से ही जानते थे हवेली में अनहोनी होगी, इसलिए अपनी शिष्या मोना देव को भेज देते हैं। मोना देव सारा हाल बताती है हवेली का। ये बाबा का नाम था लुटेरा बाबा। लुटेरा बाबा जिनका नाम अजय था। अजय ने पहले किसी से इश्क किया था, मगर वो इश्क अधूरा रह गया, जिसके वजह से ये बाबा लुटेरा बाबा बन के कल्याण करने लगा समाज का। लुटेरा बाबा हवेली में आ चुके थे। अब एक महाहवन का आरंभ होने वाला था। इसी बीच में जस्ट फील इच्छाधारी नागिन अपना रौद्र रूप धारण कर चुकी थी, क्योंकि नीलेश उर्फ महेश दल्ला और डीएम उर्फ देव दोनों सपेरे उसे अपने वश में कर चुके थे। वही सना खान अंकिता शर्मा को पता चलता है कि वो आग उस दिन रसोई घर में मंजुलिका द्वारा लगाई थी। मंजुकिला का हवेली में प्रवेश प्रियल जो मंजुलिका की पोती थी के द्वारा हुआ था। प्रियल बंगालन मोना देव की दूर की मेहमान थी। वही डाकू से एक प्रचंड युद्ध होता है, जिसमें महाराज पूजी, श्वेत और छोटू घायल भी हो जाते हैं। वही एलियन उर्फ चौबे गद्दारों के साथ काली शक्ति को जगाने में लगा रहता है। सनकी बॉय को एक सुरक्षित कोठरी में लाया जाता है, जहां पंडित आशुतोष तिवारी और लुटेरा बाबा मिलके प्रभु भोलेनाथ की प्रतिमा के समक्ष महाहवन आरंभ करते हैं। वही मोना देव सारी हवन सामग्री का इंतजाम करती है। महादेव ने लुटेरा बाबा को संकेत दिया। जो पूजी योद्धा अंकिता शर्मा के साथ आई छोटी सी बच्ची है, उसमें दैवी शक्ति है। क्यारा जो छोटी सी मासूम सी बच्ची होती है, उसे हवन के समक्ष बैठा के दैवी शक्ति को जगाने का आयोजन किया जाता है। अचानक इच्छाधारी नागिन उर्फ जस्ट फील हमला कर देती है, जिसमें सना खान, अंकिता शर्मा घायल हो जाते हैं। वही काली शक्ति अपने पूर्ण आवेश में होती है। काली शक्ति का प्रभाव इतना हुआ कि हवेली की दीवार भी काली पड़ गई। वही कियारा के अंदर दैवी शक्ति जाग जाती है। कियारा के अंदर उतनी शक्ति नहीं थी कि अकेले सबसे लड़ सके, क्योंकि एक तरफ मंजुलिका, इच्छाधारी नागिन और कई बुरी आत्मा थी। दूसरी तरफ छोटू लड़ाई में जख्मी ज्यादा हो जाता है, जिससे वो वही कुआं के पास आ जाता है। अचानक उसके सामने इच्छाधारी नागिन उर्फ चीकू सामने होती है। तभी सोनम पी और नेहा खान छोटू को खींच के दूसरे जगह ले जाते हैं। तभी सोनल दिखाई देती है छोटू को, जो अपनी शक्ति से छोटू को ठीक कर देती है। तभी लुटेरा बाबा को आभास होता है, एक अच्छी ताकत भी है जिसे जिंदा किया जा सकता है। कियारा अपनी ताकत से सोनल को जिंदा कर देती है। वही डकैत सारे मारे जाते हैं। महाराज, पूजी, श्वेत घायल हो जाते हैं। कियारा और सोनल मिल के घायल हुए वीरों को ठीक करते हैं और वही कियारा सोनल मिल के इच्छाधारी नागिन से बुरी ताकत से आजाद करते हैं। और अब लड़ाई होती है अच्छी ताकत और बुरी ताकत में, और अच्छाई की जीत होती है। अब आगे वाले भाग में हम देखेंगे शादी का उत्सव। आप देख रहे हैं कसर एक अनसुलझा रहस्य। लेखक शायर छोटू तेजाब।